Welcome to the Pathshala. हम 3000 वोकैब बिल्ड करने की 45 दिन की स्पेशल क्लास कर रहे हैं। आज का डे हमारा टू है। अगर डे आपने वन अभी नहीं देखा है तो पहले आप डे वन देखिए, और बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप डे वन एक दिन देखिए, फिर डे टू दूसरे दिन देखिए। डे वन डे टू एक दिन में कंप्लीट मत कीजिए। जैसे सपोज कीजिए कोई स्टूडेंट ऐसा है जो डे टू पे ही सीधे आया है, तो वो पहले डे वन वॉच करे और डे टू को उसी हिसाब से शिफ्ट करे 45 दिन के लिए। तो ये आपके 45 दिन का 3000 वोकैब का सेशन है, तो इसी तरह फॉलो करें। जैसे मैंने आपको बताया था कि ये बाउल है, जो नए स्टूडेंट है उस चीज़ को समझ ले कि इसमें आपने पार्ट फिल किया हुआ है और माइंड आपका थोड़ा सा लीकेज करता है, तो थोड़ा सा लीक है, तो पार्ट वन को आप क्या कीजिए, जो लीक हुआ है उसको फिल कीजिए पहले, देन डे टू वाला आज का लेक्चर लीजिए। इट मीन्स है कि आप पहले वीडियो को पॉज कीजिए 10 मिनट के लिए, 10 मिनट पहले रिवीजन दीजिए, इसी समय रिवीजन दीजिए, बाद के लिए मत छोड़िए, अदरवाइज फिर से आपको रिवीजन की जरूरत होगी, आप रिवीजन के टेंशन में आ जाएंगे। तो ये जो वोकैब की स्पेशल सीरीज है, इसमें मैं यही आपको सिखा रहा हूँ क्यों आपको रिवीजन की जरूरत ना पड़े, क्योंकि रिवीजन एट द मोमेंट करो, अभी करो, डे वन पहले रिवाइज करो, जो यहाँ से लीकेज हुआ उसे फिल करो। ये 8 से लेके 10 मिनट तक आपका लेगा। जस्ट फटाफट सेंटेंस पढ़ो, उसकी मीनिंग देखो और सेंटेंस में उसके यूजेस देखो, और एक 50-60 वर्ड है, फटाफट पढ़ने में 8 से 10 मिनट लगेगा, वो आपको एक बार रिकॉल हो जाएगा। फिर डे टू स्टार्ट करिए। तो चलिए बात करते हैं आज डे टू की। prePOSITION चार्ट में जैसे मैंने बताया था कि मैं दो ढाई सौ के आसपास कराऊंगा। कुछ और चीज़ें मैं पहले बता दूं, जैसे कुछ लड़कों ने बोला है कि sir word word substitution, idioms और, अ, वगैरह वगैरह ये सब सर करा दो। इन 3000 वोकैब की सीरीज में वो सारी की सारी इंक्लूड होगी जो SSC CPO को कवर करेगी, एमटीएस को करेगी, CGL को कवर करेगी। एसएससी के किसी भी एग्जाम में वोकैब, अ, एमटीएस का CGL में, CGL का एमटीएस में और सीपीओ में इस तरीके करके पूछा रहता है। तो बेसिकली ये पूरा का पूरा वोकैब जो है वो एसएससी का जो एग्जाम है उस पे 90% फोकस रहता है। बैंक में भी कुछ क्वेश्चन के आ सकते हैं, लेकिन जो वोकैब है ये, ये आपका जो एसएससी का एग्जाम है, CGL का एग्जाम है, एमटीएस का, सीपीओ का, ये सब उसमें ही आएंगे और आपको 90% क्वेश्चन ऐसे होंगे कि सीधा-सीधा ये वोकैब डायरेक्ट आपको मिलेंगे। तो अभी जो मैं ये prePOSITION चार्ट या फिर जो वर्ब से रिलेटेड कुछ कंफ्यूजिंग पेयर्स होते हैं, कुछ होमोनिम्स होते हैं, तो ये जो कंफ्यूजन क्रिएट करते रहते हैं, ये एक वीक में तकरीबन खत्म हो जाएगा। देन आपके पास वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन और इडियम फ्रेजेस पढ़ना रहेगा, साथ में सिनोनिम्स एंटोनिम्स करना रहेगा कुछ इंपॉर्टेंट, तो वो मैं पूरा का पूरा ये 3000 वोकैब में कंप्लीट करा दूंगा। इससे क्या होगा कि आपका जो टीयर 1 का है कि ऑलमोस्ट आप 45 नंबर के आसपास स्कोर करने के लिए जो आपका वोकैब प्रॉब्लम करता है वो क्रिएट नहीं करेगा, वो कवर हो जाएगा। फिर टीयर 2 में हम स्पेशल सेशन चलाएंगे जिससे आप अपना स्कोर जो है 200 प्लस में टोटल लेके जाएंगे। ध्यान रखिएगा कि ये जो हमारी 45 दिन की स्पेशल क्लास है वो सिर्फ इस बात पे ओरिएंटेड है कि हम 250 नंबर पे, ना कि टीयर 1 ना कि टीयर 2, 250 नंबर में 200 से ऊपर कैसे जाए, 210, 220, 230 ये मार्क्स कैसे निकाले।
इसके लिए आपको मेहनत करने की ज़रूरत है, रेगुलर रहने की ज़रूरत है। तो आप डे 1, डे 2, डे 3 सबके साथ रेगुलर रहिए। नोटिफिकेशन बेल ऑन रखिए ताकि जैसे ही जाए, क्योंकि ये लेक्चर जो है 1 से 2 के बज के बीच में आपका अपलोड होगा, तो इस बीच में जब भी नोटिफिकेशन जाए आप तुरंत वीडियो खोलिए। वीडियो देखने से पहले आप पॉज कीजिए, रिवीजन कीजिए, देन डे 2 का वोकैब प्रिपेयर कीजिए। तो चलिए अब बात करते हैं आज के, अ, चार्ट की। एक्कस्टम्ड टू, एक्कस्टम्ड टू का मतलब होता है आदि, used to. I am accustomed to early rising, मैं सुबह जल्दी उठने का आदी हूँ। तो एक्कस्टम्ड जो है टू अपने साथ PREPOSITION लेता है, इसका मतलब होता है आदि। Alive to, alive, alive to का मतलब होता है कि जानकारी में होना। एलाइव के साथ जब टू आता है तो इसकी मीनिंग होती है जानकारी में होना। इसका मतलब होता है aware of. He is fully alive to the danger of the situation, उसे पूरी तरीके से जो है जो सिचुएशन है उसके खतरे की जानकारी है। एमिनेबल टू, एमिनेबल टू का मतलब होता है एडवाइस के सेंस में इसका इस्तेमाल किया जाता है, या फिर विलिंग टू बी गाइडेड, कोई चीज़ हम मानने को तैयार हैं या नहीं है उस सेंस में भी इसका इस्तेमाल होता है। एनेबल, एमिनेबल के साथ टू लगता है। Uh, nowadays majority of the student are not amenable to discipline. आज के समय में बहुत सारे स्टूडेंट हैं, जो मेजोरिटी ऑफ स्टूडेंट है वो डिसिप्लिन को मानने के लिए तैयार नहीं रहते हैं। तो एमिनेबल का जो यूज इस सेंस, दो सेंस में होता है, एक तो एडवाइस के सेंस में होता है, एक तो होता है विलिंग टू बी गाइडेड। ये मैंने ग्रीन मार्क से इसलिए रखा है क्योंकि ये जैसे आप पढ़ोगे तो कुछ दिन बाद, एक दो दिन बाद इसकी मीनिंग जो है कंफ्यूज करती रहती है और हम भूल जाते हैं। तो इसको नोट डाउन कर लीजिएगा, एमिनेबल टू का और एमिनेबल टू का मतलब क्या होता है। इसको एडवाइस के सेंस में भी इस्तेमाल किया जाता है, विलिंग टू बी गाइडेड के सेंस में भी इस्तेमाल किया जाता है। एनालॉगस टू, एनालॉगस टू का मतलब होता है सिमिलर टू, किसी चीज के समान होना। जैसे Jahanara's wisdom was analogous to her beauty. Wisdom का मतलब होता है बुद्धिमत्ता, तो जहानारा का जो बुद्धिमानी है वो उसके सौंदर्य के, अ, सिमिलर है। तो यहाँ पे जब एनालॉगस हम यूज करते हैं तो इसके साथ हम PREPOSITION टू का इस्तेमाल करते हैं। नेक्स्ट है रेमिस इन। रेमिस का मतलब होता है बेपरवाह, बेपरवाह या बेखबर होना। ये ड्यूटी के लिए इस्तेमाल किया जाता है। Remiss in, those found remiss in duty will be punished. जो बेपरवाह पाए जाएँगे, लापरवाह पाए जाएँगे ड्यूटी में, उनको पनिश किया जाएगा। तो रेमिस का मतलब होता है बेपरवाह। स्ट्राइव फॉर, स्ट्राइव फॉर का मतलब होता है कंपीट करना या फिर, अ, मेहनत करना, ठीक है। स्ट्राइव फॉर ए थिंग, ये जैसे it is futile to strive for permanent joy in life. Strive for का मतलब ये भी होता है जैसे कि आकांक्षा करना, अगर हम किसी चीज के लिए मन बना रहे हो और हम इच्छा कर रहे हो तो उसके लिए स्ट्राइव फॉर का इस्तेमाल होता है। स्ट्राइव फॉर का मतलब होता है कि आकांक्षा करना किसी चीज की, और सेंटेंस में जैसे इसका यूज है it is futile to strive for permanent joy in life. ये बेकार होगा अगर हम उम्मीद करें, आकांक्षा करें कि परमानेंट हमें जॉय मिल जाएगा लाइफ में। स्ट्राइव के साथ विथ भी आता है, तो स्ट्राइव के साथ दो prePOSITION है इस्तेमाल किया जाता है। स्ट्राइव फॉर, जब हम आकांक्षा वगैरह कर रहे होते हैं, उम्मीद कर रहे होते हैं, तो स्ट्राइव फॉर के लिए स्ट्राइव के साथ फॉर लगता है, और स्ट्राइव विथ तब लगता है जब हम किसी के साथ कंपटीशन कर रहे होते हैं। Do not strive with the rich and the powerful. आपको जो है हमें किसी को रिच और पावरफुल के साथ जो है, जो रिच होते हैं और जो पावरफुल है उनके साथ कंपटीशन नहीं करना चाहिए। तो स्ट्राइव जब विथ लगाते हैं तो इसका मतलब होता है कि कंपटीशन शो कर रहा होता है ये। टेंटामाउंट टू, टेंटामाउंट का मतलब होता है कि बराबर, इक्वल इन इफेक्ट। जैसे अगर किसी चीज का इफेक्ट इतना हो तो दूसरी चीज का भी अगर इफेक्ट उतना ही हो तो हम वहां से पे इस्तेमाल करते हैं tantamount to. His remarks are tantamount to insult. उसका जो रिमार्क है वो इंसल्ट के बराबर है। तो टेंटामाउंट को बराबर के सेंस में, किसी चीज के इफेक्ट के इक्वल के सेंस में इस्तेमाल करते हैं। परटेक ऑफ, परटेक के साथ जब ऑफ आता है तब इसका मतलब होता है कि हम कोई चीज किसी चीज से शेयर कर रहे होते हैं। They partake of our food and were satisfied. उन्होंने जैसे हमारा फूड शेयर किया और संतुष्टि मिली उनको। तो परटेक ऑफ का जो है इस्तेमाल जो है शेयर के सेंस में आता है। फूड वगैरह जब हम शेयर कर रहे होते हैं, ध्यान रखिएगा कि अगर हम खाना, फूड, डिनर वगैरह अगर शेयर कर रहे होते हैं तो वहां पे हम परटेक ऑफ का इस्तेमाल करते हैं। प्रे ऑन, प्रे एक देखो और कंफ्यूज करता है, एक होता है पी आर ए वाई और एक होता है P R E Y. P R A Y का मतलब होता है कि जब हम प्रार्थना वगैरह कर रहे होते हैं, और जब पी आर ई वाई होता है तो प्रे का मतलब होता है शिकार। जैसे जानवर वगैरह का शिकार करते हैं तो वहां पे प्रे लगाते हैं। लेकिन जब हम प्रे के साथ ऑन prePOSITION लेते हैं तो इसका मतलब होता है एक्सप्लॉयट, मतलब शोषण करना। The rich prey on the poor, जो अमीर होते हैं वो गरीबों का शोषण करते हैं। तो प्रे पी आर ए वाई और पी आर ई वाई में डिफरेंस समझिए। ये आपको वोकैब वाले पोर्शन में मिलता है जब आपका वर्ब इस्तेमाल होता है, तो वहां पे प्रे और प्रे का डिफरेंस आपको पता होना चाहिए। नहीं कई, कई बार वहां पे भी गलती हो जाती है कि प्रे का मतलब होता है पी आर ई वाई का मतलब होता है शिकार करना, लेकिन जब प्रे के साथ ऑन लगता है तो उसका मतलब होता है शोषण करना।
अवेयर ऑफ और बिवेयर ऑफ, यहाँ पे भी थोड़ा सा कंफ्यूजन रहता है। अवेयर ऑफ का मतलब होता है कि अगर हमें किसी चीज की जानकारी है तो उसके लिए हम इस्तेमाल करते हैं aware of. I am aware of your success, मुझे जानकारी है तुम्हारी सफलता की। और बिवेयर ऑफ का मतलब होता है कॉशियस, मतलब हम चिंतित है किसी चीज को, आ, कोई काम जैसे करने के लिए। यहाँ पे ये सेंस आता है कि अगर किसी चीज से बचना हो, कोई डेंजरस चीज हो, तो वहां पे इस्तेमाल किया जाता है बीवेयर ऑफ। जैसे beware of dogs lest you should be bitten, सावधान। बीवेयर ऑफ का एग्जैक्ट जो मीनिंग आती है वो होता है सावधान। Beware of dogs lest you should be beaten, कुत्तों से सावधान रहिए अदरवाइज वो काट लेंगे। Blushed at and blush for, blush के साथ दो PREPOSITION आता है, दोनों का डिफरेंस समझिए। ब्लश एट का मतलब होता है जब हम किसी चीज की प्रशंसा कर रहे होते हैं, कोई चीज आपने देखी और आपको बहुत अच्छा लगा और हम प्रशंसा कर रहे हो, हम अपने अंदर से मतलब ये हो रहे हो कि अरे क्या चीज, कितनी अच्छी चीज है, तो वहां पे हम ब्लश एट का इस्तेमाल करते हैं। She blushed at the mention of her qualities, she blushed at the mention, यहाँ पे प्रशंसा की बात हो रही है, ठीक है। ब्लश फॉर का मतलब होता है जैसे हम किसी चीज पे अशेम करें, ठीक है, अगर कोई जैसे फॉल्ट हो रहा हो तो वहां पे अगर हमें शर्मिंदगी महसूस हो रही हो तो हम इस्तेमाल करते हैं blush for. I blush for the vices of my son who has disgraced the family. Vices का मतलब होता है कुकृत्य, विशेष का मतलब होता है बुरे काम, या शुद्ध हिंदी बात करें तो इसका मतलब होता है कुकृत्य। I blush for the vices of my son who has disgraced the family. तो जब ब्लश फॉर का इस्तेमाल होता है तो वहां पे इसका मतलब निकलता है शर्मिंदगी, और ब्लश एट का मतलब होता है तब हम किसी चीज को लेके जैसे अंदर से एक फीलिंग आती है, हम प्रशंसा कर रहे होते हैं कि ये कितनी अच्छी चीज है। नेक्स्ट वर्ड है ब्लाइंड। ब्लाइंड के साथ दो PREPOSITION इस्तेमाल होता है, एक तो होता है ब्लाइंड इन, दूसरा होता है blind to. Blind in, blind in का मतलब होता है अंधा होना। जब आंख से कोई अंधा होता है तो वहां पे इस्तेमाल होता है ब्लाइंड इन। ये कई बार पूछा गया है क्वेश्चन ब्लाइंड इन वाला। He is blind in left eye and needs major surgery. वह बाएं आंख में जो है, बाएं आंख से अंधा है और उसे बहुत कायदे वाली सर्जरी की जरूरत है। तो जब आंख खराब हो, आंख की बात की जा रही हो, तो वहां पे हम इस्तेमाल करते हैं ब्लाइंड इन। और ब्लाइंड टू का मतलब होता है कि जब हम इग्नोर कर ले रहे होते हैं, जैसे हम अपने आंख बंद कर लिया, कोई गलत काम हो रहा हो, तो वहां पे हम blind to, blind to defects. We should not be blind to the fault of our children. हमें अपने जो बच्चों की गलतियां हैं उनसे मुंह नहीं, उनसे आंख नहीं फेरनी चाहिए। तो ब्लाइंड टू का बेसिकली मतलब होता है आंख फेर लेना गलतियों से।
Born of and born to. Born of का मतलब होता है कि जैसे अगर किसी पेरेंट से कोई पैदा हुआ हो तो वहां पे इस्तेमाल होता है born of. She was born of a beautiful mother. And born to का इस्तेमाल करते हैं पैसिव वॉइस में, son was born to her. और पैसिव वॉइस कहाँ पे इस्तेमाल होता है? जब सब्जेक्ट इंपॉर्टेंट नहीं होता है, जब काम इंपॉर्टेंट होता है, तब वहां पे हम पैसिव वॉइस का इस्तेमाल करते हैं। तो बॉर्न टू जो होता है वो पैसिव वॉइस में इस्तेमाल होता है, बॉर्न ऑफ जो होता है वो जब हम पेरेंट्स की बात कर रहे होते हैं तब इस्तेमाल होता है। बियरिंग ऑन, बियर का सिंपल मीनिंग होता है सहन करना, लेकिन बियरिंग ऑन का मतलब होता है रिलेशन टू, संबंध होना। Your speech has no bearing on the subject we are discussing. जो आपका स्पीच है, जो तुम्हारा स्पीच है, उसका कोई संबंध नहीं है जिस टॉपिक से हम डिस्कस कर रहे हैं। Beset with, beset with का मतलब होता है सराउंडेड विथ, घिरा होना, प्रॉब्लम से, डिजीज से। India is beset with many problems these days. तो बीसेट विथ का मतलब होता है घिरा होना। ये जो PREPOSITION चार्ट चल रहा है ये बहुत सारे फ्रेजल वर्ब भी आपके कवर कर रहा है। एक और सबसे ज्यादा कॉमन क्वेश्चन है जो पूछा जाता है अक्सर करके एग्जाम में, cure of and cure for. दोनों का मतलब इलाज होता है, लेकिन इलाज किस सेंस में होता है? जैसे हम बीमार हों, किसी चीज से बीमार हो, तो अगर हम बीमारी से उठ रहे हों, अगर हमारा इलाज किया जा रहा हो, तो वहां पे हम इस्तेमाल करते हैं क्योर ऑफ। और जैसे कोई रोग का नाम दे दिया जाए, एड्स हो गया या मलेरिया हो गया, तो उसका इलाज मिल रहा हो या ना मिल रहा हो, तो वहां पे हम इस्तेमाल करते हैं क्योर फॉर। तो जस्ट एग्जाम्पल से समझिए, he is cured of illness, तो बीमारी से उसको इलाज हुआ आफ्टर लॉन्ग ट्रीटमेंट, बहुत सारे ट्रीटमेंट के बाद उसको जो भी बीमारी थी उससे इलाज, उसका इलाज हो गया। और यहाँ पे अगर हम किसी बीमारी का नाम दे दें और ये बताएं कि इसका इलाज नहीं है, तो वहां पे हम इस्तेमाल करते हैं क्योर फॉर। ये भी आप नोट डाउन कीजिए और इसको रिटेन कीजिएगा, क्योंकि थोड़े समय के बाद इसमें कंफ्यूजन होने लगता है कि क्योर ऑफ इस्तेमाल करें या क्योर फॉर, और ये एग्जाम में अक्सर करके घुमा घुमा पूछता रहता है। Compete with and compete for. Compete के साथ जब हम विथ लगाते हैं तो वो हम पर्सन के लिए इस्तेमाल कर रहे होते हैं, और कंपीट जब फॉर लगाते हैं तब हम किसी ट्रॉफी वगैरह के लिए जब कंपीट कर रहे होते हैं तो फॉर लगाते हैं। He will compete with me, तो अगर किसी पर्सन के साथ अगर कंपीट कर रहे हो, ठीक है, कंपटीशन कर रहे हो, तो हम विथ लगाते हैं। अगर ट्रॉफी वगैरह के लिए फाइट हो रही हो तो हम फॉर लगाते हैं। Our team will not compete for Roman trophy. Conformity with, conformity का मतलब होता है अनुपालन।
अगर शुद्ध हिंदी की बात करें तो कन्फॉर्मिटी का मतलब होता है अनुपालन। कन्फॉर्मिटी विथ व्यूज, कन्फॉर्मिटी के साथ जब हम विथ लगाते हैं तब इसका मतलब होता है व्यूज। अनुपालन कर रहे होते हैं, जब हम किसी के व्यूज के साथ सहमति दिखा के काम कर रहे होते हैं, उसका अनुपालन कर रहे होते हैं, तो वहां पे हम लगाते हैं कन्फॉर्मिटी विथ। लेकिन अगर हम किसी रूल्स के हिसाब से काम कर रहे होते हैं, व्यूज के हिसाब से नहीं, अगर कोई रूल्स पहले से बना है उसके हिसाब से अगर काम कर रहे होते हैं, उसका अनुपालन कर रहे होते हैं, तो हम लगाते हैं conformity to. I acted in conformity with the opinion of the majority. तो मेजोरिटी का जो ओपिनियन था, मेजोरिटी का जो व्यूज था, उसके हिसाब से काम जब हम कर रहे हैं तब हम लगाएंगे कन्फॉर्मिटी विथ। और कन्फॉर्मिटी टू हम लगाएंगे जब हम कोई रूल पहले से बना हुआ हो उसके हिसाब से काम करें तो। I did that in conformity to the tradition of the family. Tradition of the family मतलब पहले से ही वो रूल्स है, चला आ रहा है, ट्रेडिशन में है, उसका अनुपालन कर रहे हैं। तो जब रूल्स पहले से हो, बना हुआ हो, तो उसका अगर अनुपालन कर रहे हो तो हम कन्फॉर्मिटी टू लिखते हैं। अगर व्यूज का अनुपालन करते हैं, किसी व्यूज के साथ सहमति शो करते हैं, तो हम वहां पे लगाते हैं conformity with. Cling to, cling to का मतलब होता है टू होल्ड चाहिए। जैसे बच्चा किसी माँ को चिपका हुआ होता है तो वहां पे इस्तेमाल करते हैं क्लिंग टू। अगर कोई चीज किसी चीज से चिपका हो तो इस्तेमाल होता है cling to. The child was clinging to her mother. Complain takes two preposition. Complain के साथ अगेंस्ट लगता है और कंप्लेन के साथ ऑफ लगता है। कंप्लेन के साथ जब हम अगेंस्ट लगाते हैं तब अगर हम किसी पर्सन के खिलाफ, किसी व्यक्ति के खिलाफ अगर हम कंप्लेन कर रहे होते हैं तो हम कंप्लेन अगेंस्ट लिखते हैं। और अगर किसी चीज़, किसी वस्तु, किसी थिंग के खिलाफ अगर हम कंप्लेन कर रहे होते हैं तो हम ऑफ लगाते हैं वहाँ पे। A complaint to the principal against me, sorry, he complain to the principal against me, complaint to the principal against me, उसने मेरे खिलाफ प्रिंसिपल से कंप्लेन किया। Complain of a thing, the teacher complained of his rude behaviour. यहाँ पे उसके बिहेवियर की बात की जा रही है, उसकी बात नहीं की जा रही है। तो जब पर्सन की बात की जाएगी तो हम अगेंस्ट लगाएंगे, जब बिहेवियर या किसी और चीज़ की बात की जाएगी, थिंग की बात की जाएगी, तो हम कंप्लेन के साथ ऑफ लेंगे। कॉर्डोन ऑफ, कॉर्डोन ऑफ का मतलब होता है प्रोटेक्ट करना। The dais of the PM was cordoned off. Dais का मतलब होता है दिन, कि प्रधानमंत्री प्राइम मिनिस्टर का जो दिन है वो बचा लिया गया, सेव किया गया है। कॉमिट टू, कॉमिट टू का इस्तेमाल होता है प्रॉमिस के सेंस में, प्लीज के सेंस में, सेंटेंस के सेंस में। मतलब कमिट के साथ हम टू लगाते हैं जब हम कोई प्रॉमिस कर रहे होते हैं तो इसका मतलब ये होता है जैसे प्रतिज्ञा करना है किताब से। कमिट टू मेमोरी, जैसे he has committed himself to the service of the society, उसने अपने आप को कमिट कर रखा है। मतलब ये हुआ इसका निकला कि जैसे हम किसी चीज़ को निश्चित कर लेते हैं कि हाँ हमें ये काम करना ही है, तो कमिटेड टू का मतलब होता है कि हम सर्टेन है उस चीज़ पे कि हमें ये काम करना है। तो कमिट के साथ हम टू इस सेंस में निकालते हैं जब हम प्रॉमिस कर रहे होते हैं या फिर कोई प्रतिज्ञा कर रहे होते हैं या कोई हम सेंटेंस अपनी एक जुबान दे रहे होते हैं। तो कमिटेड टू का मतलब एक तरीके से होता है जुबान देना। कन्फाइड इन, कन्फाइड का मतलब होता है, कन्फाइड इन का मतलब होता है विश्वास। I have always confide in him, मुझे हमेशा उस पर विश्वास था। And he has never deceived me, और उसने कभी मुझे धोखा नहीं दिया। तो कन्फाइड के साथ जब इन लगाते हैं तो इसका मतलब होता है विश्वास, और कन्फाइड के साथ जब टू लगाते हैं तो इसका मतलब होता है कि अपनी कोई पर्सनल बात शेयर करना किसी पर्सन के साथ। Do not confide your secret to unreliable friends, अपनी कोई भी बात, कोई भी सीक्रेट बात किसी के साथ साझा मत करो, उस दोस्त के साथ साझा मत करो जो रिलायबल नहीं है, जो विश्वसनीय नहीं है। तो कन्फाइड टू का इस्तेमाल हम तब करते हैं जब हम अपनी बात साझा कर रहे होते हैं किसी से गुप्त रूप से, और कन्फाइड इन का मतलब होता है विश्वास। तो इस तरीके का जो prePOSITION है ना, prePOSITION बेस्ड कई सारे क्वेश्चन आते हैं टीयर 1 में और टीयर 2 में भी। कमेंस, कमेंस डे के साथ लगाया जाता है, टाइम के साथ लगाया जाता है और मंथ के साथ लगाया जाता है। तो commence on a day, at a time, in a month, ध्यान रखिएगा। Commence on a day, day के पहले ऑन लगता है आपको पता है। एट ए टाइम कोई पर्टिकुलर टाइम हो seven P M eight P M तो उसके पहले एट लगाता है, और मंथ हो और ईयर हो तो वहाँ पे इन लगाता है। ये मैंने अभी लास्ट वाले लेक्चर में ही आपको सिखाया है। The examination will commence on Monday next at ten o'clock, यहाँ पे टेन ओ क्लॉक आपका टाइम है तो एट लगाएंगे इसके पहले। कमेंस का मतलब होता है बिगिन, शुरुआत करना, किसी चीज की शुरुआत करना। और सेंटेंस में जैसे यहाँ मंडे, मंडे के पहले हमने ऑन लगाया, नेक्स्ट एट टेन ओ क्लॉक। आपको पता है कि जब हम आ, 7 बजे या 8 बजे इस तरीके की बात कर रहे होते हैं किसी फिक्स टाइम की, तब हम उसके पहले एट लगाते हैं। अभी मैंने लास्ट लेक्चर में बताया है जब मैं prePOSITION पढ़ा रहा हूँ तो। कमेंस विथ, कमेंस विथ का इस्तेमाल अब तब करते हैं जब हम ये बता रहे होते हैं कि हमने इस चीज़ से पहले शुरुआत की थी, जब हमने शुरुआत किया, और एक होता है कि इस पर्टिकुलर चीज़ से, तो जब हम पर्टिकुलर चीज़ की बात कर रहे होते हैं इस चीज़ से शुरुआत की। जैसे he commence with grammar when he started teaching English, कि उसने ग्रामर से शुरुआत किया जब उसने इंग्लिश पढ़ाना शुरू किया था, तो पहली जो शुरुआत थी वो ग्रामर थी। तो जब हम पहले आइटम की बात कर रहे होते हैं तो हम वहां पे लगाते हैं कमेंस विथ।
क्लेमर फॉर, क्लेमर फॉर का मतलब होता है डिमांड और क्लेमर अगेंस्ट का मतलब होता है कंप्लेन अगेंस्ट। तो क्लेमर के साथ दो PREPOSITION लगता है, फॉर एंड अगेंस्ट। जब हम फॉर लगाते हैं इसका मतलब होता है हम डिमांड कर रहे होते हैं। जैसे labour are clamouring for the rise in their wages, जो मजदूर हैं वो अपनी वेज बढ़ाने के लिए डिमांड कर रहे हैं। क्लेमर अगेंस्ट का मतलब होता है complain against. The residents are clamouring against the negligence of the police. तो यहाँ पे क्या है कि जो रेसिडेंट्स है, जो निवासी हैं, वो कंप्लेन कर रहे हैं पुलिस के नेग्लिजेंस को लेके। तो ध्यान रखिएगा कि क्लेमर फॉर इस्तेमाल होता है जब हम डिमांड कर रहे होते हैं, कोई मांग कर रहे होते हैं। तो क्लेमर फॉर का मतलब होता है मांग और इसका मतलब होता है कंप्लेन, प्रोटेस्ट करना, क्लेमर अगेंस्ट का। कंडोल विथ, कंडोल विथ का मतलब होता है ये किसी पर्सन के साथ हम लगाते हैं कंडोल विथ, सहानुभूति प्रकट करना। कंडोल का मतलब होता है सहानुभूति प्रकट करना। I condoled with my friend in death of his father, मैंने सहानुभूति प्रकट की अपने दोस्त के साथ उसके पिता की मृत्यु पे। डैबल इन एंड एट, ये आर्ट या पॉलिटिक्स के लिए इस्तेमाल होता है, डेबल के साथ इन या फिर एट इस्तेमाल होता है। दो, दो he belongs to the family of politicians, he never dabbled in politics. तो ध्यान रखिएगा कि डेबल के साथ हम, आ, इनका इस्तेमाल करते हैं। डेबल का मतलब होता है हिंदी में लिप्त होना। Though he belongs to the family of politicians, he never dabbled in politics. वैसे वो एक पॉलिटिशियंस, अ, राजनीतिक फैमिली से बिलोंग करता है, लेकिन वो कभी राजनीति में लिप्त नहीं हुआ। डाई, डाई डिजीज को लेके और कॉज को लेके क्योर ऑफ, क्योर फ्रॉम, इस तरीके के कई सारे आते हैं, तो इसको भी आप नोट डाउन कर लीजिएगा, मैं ग्रीन करना भूल गया। डाई ऑफ का मतलब होता है जब हम किसी बीमारी से मर रहे होते हैं, जब हम कोई इलनेस से मर रहे होते हैं। और डाई फ्रॉम का यूज करते हैं जब किसी काज की वजह से मर रहे होते हैं, कोई कारण होता है एक पर्टिकुलर, उसकी वजह से अगर कोई मर रहा होता है व्यक्ति, तो वहां पे हम लगाते हैं डाई फ्रॉम। जैसे एग्जांपल से समझिए इसको, ही डाइड ऑफ मलेरिया, यहाँ पे किसी रोग, पर्टिकुलर रोग से मर रहा है कोई, इसलिए यहाँ पे अगर कोई डिजीज है, लाइक एड्स हो गया, लाइक मलेरिया हो गया, लाइक हैजा वगैरह हो गया, तो इस तरीके का अगर कोई नाम है आपके पास, तो वहां पे हम अगर कोई डिजीज हमारे पास है तो हम डिजीज के पहले ऑफ लगाते हैं। ध्यान रखिएगा, डिजीज के पहले हम ऑफ लगाते हैं और फ्रॉम लगाते हैं अगर हम किसी कारण की वजह से मर रहे होते हैं, कोई कॉज होता है उसके पीछे। ही डाइड फ्रॉम ओवर वर्क, यहाँ पे एक कारण है अधिक काम करना, because hard work has affected his health adversely, वो ज्यादा काम करने की वजह से मर गया क्योंकि जो उसका हार्ड वर्क था, जो वो काम कर रहा था ज्यादा, उसकी वजह से उसके सेहत पे बुरा प्रभाव पड़ा।
डिफर के साथ भी दो लगता है, differ with and differ from. Differ with, जब हम किसी पर्सन के व्यूज के साथ असहमति दिखाते हैं तो हम वहां पे लगाते हैं डिफर विथ, तो डिफर विथ ए पर्सन। और अगर हम किसी से अलग दिख रहे हों, जैसे कि किसी के रंग रूप से अलग दिख रहे हों कि मेरे अंदर कुछ और है उसके अंदर कुछ और है, तो वहां पे हम लगाते हैं differ from. Differ from in something, differ with a person in views. I differ with you on the views of life. अगर किसी आदमी का व्यूज लाइफ पे कुछ और है और हमारी असहमति है, हमारा वो व्यूज नहीं है, तो वहां पे हम इस्तेमाल करते हैं डिफर विथ। और डिफर फ्रॉम इस्तेमाल करते हैं जैसे she differs from me both in habits and looks. मेरी हैबिट अलग है, हमारी मेरी लुक अलग है और उसकी कुछ अलग है। तो यहाँ पे डिफर हो रहे हैं हम किसी चीज में, और जब व्यूज पे डिफर करते हैं कि एक आदमी का व्यूज कुछ और होता है, तो वहां पे हम लगाते हैं differ with. Consist in, consist in का मतलब होता है रिमेन, अंदर रहना। Beauty consist in the character of a person, सुंदरता किसी आदमी के कैरेक्टर में समाहित होता है, तो कंजिस्ट इसका मतलब होता है समाहित होना। कंजिस्ट ऑफ, कंजिस्ट ऑफ का मतलब होता है बना होना, comprise. The house consist of four rooms, घर जो है चार कमरों से बना हुआ है। तो consist in and consist of में ये डिफरेंस है। एक कंजिस्ट इन का मतलब होता है समाहित होना और एक होता है कि किसी चीज से बना होना। इंडोव्ड विथ, इंडोव्ड विथ का मतलब होता है गिफ्टेड विथ, किसी को ऑलरेडी गिफ्ट मिला हो तो वहां पे इंडोव्ड के साथ हम विथ लगाते हैं। His wife is endowed with both charms and talents, उसकी जो पत्नी है वो पहले से ही नेचुरल टैलेंट है उसके अंदर, मतलब नेचर की तरफ से ही मिला हुआ है चार्म्स और टैलेंट का। Familiar to, familiar to and familiar with. Familiar to का मतलब होता है अगर हम किसी को जान रहे हैं तो उसको बोलते हैं फैमिलियर टू, और फैमिलियर विथ होता है तब जब हमें किसी चीज का नॉलेज हो, तो नॉलेज के सेंस में हम फैमिलियर विथ लगाते हैं, और अगर हम किसी को जान रहे हैं, पहचान रहे हैं, तो हम उसको लगाते हैं familiar to. Her face is quite familiar to everyone, उसका जो चेहरा है सभी के फैमिलियर है। तो यहाँ पे हम अगर देखा देखा सा लग रहा है ऐसा कुछ है तो फैमिलियर टू का इस्तेमाल करते हैं। अगर हमें किसी चीज़ का नॉलेज है, जैसे यहाँ पे एग्जांपल है I am not very familiar with botanical names, तो बॉटनी के जो नेम्स होते हैं वो बहुत ज़्यादा टफ होते हैं, डिफिकल्ट होते हैं। तो यहाँ पे बात हो रही कि उन टफ वर्ड्स का नॉलेज नहीं है हमारे पास, तो जब हम नॉलेज की बात कर रहे हो तो हम वहाँ पे यूज करेंगे familiar with. False of and false to, false के साथ हम दो prepotition लगाते हैं। फॉल्स ऑफ हमेशा हियर्ड के साथ आता है, he is not false of heart. And false to का मतलब होता है कि अगर हम किसी फ्रेंड के साथ झूठ हैं या हम प्रिंसिपल को फॉलो नहीं कर रहे हैं, कोई प्रिंसिपल से ऐसा, तो वहां पे हम फॉल्स टू लगाते हैं। We should not be false to our friends, हमें अपने दोस्तों के साथ झूठापन नहीं रखना चाहिए। फैसिनेटेड बाई, फैसिनेट का मतलब होता है मोहित।
मोहित होना, फैसिनेटेड बाय मतलब मोहित होना। I think the children were fascinated by, fascinated by हम लगाते हैं कि जब हम किसी चीज से मोहित होते हैं तो, और अगर किसी पर्सन के साथ मोहित होते हैं तो हम वहां पे लगाते हैं फैसिनेटेड विथ। तो ध्यान रखिएगा कि अगर हम किसी चीज से, किसी वस्तु से अगर मोहित हो रहे हों तो हम लगाएंगे फैसिनेटेड बाय, और किसी पर्सन के साथ मोहित हो रहे हों तो हम लगाएंगे fascinated with. I think the children were fascinated by all the toys in the shop windows. जो किसी शॉप में, शॉप विंडो पे लगा हुआ टॉयज है, बच्चे उसे देख के मोहित हो रहे हैं। और दूसरा सेंटेंस है I was fascinated with her because of her admirable manners. तो उसका जो मैनर है, उसका जो सलीका है, बहुत एडमायरेबल है, बहुत प्रशंसनीय है, इसलिए आ, मैं मोहित हूँ। तो जब पर्सन की बात की जा रही हो तो विथ लगाएंगे, और जब वस्तु की बात की जा रही हो तो हम बाई लगाएंगे फैसिनेट के साथ। ग्रीव, ग्रीव के साथ तीन prePOSITION लगता है। ग्रीव के साथ फॉर लगता है, ग्रीव के साथ ओवर लगता है, ग्रीव के साथ एट लगता है। इन तीनों prePOSITION के साथ इसकी मीनिंग अलग होती है। जब हम किसी पर्सन के लिए, ग्रीव का वैसे मतलब होता है दुख, तो अगर हम पर्सन के लिए दुख प्रकट कर रहे होते हैं तो हम वहां लगाते हैं ग्रीव फॉर। अगर किसी वस्तु, किसी चीज के ऊपर दुख प्रकट कर रहे होते हैं तो हम लगाते हैं ओवर। और कोई इवेंट होता है, कोई कार्यक्रम हो रहा होता है, वहां पहुंच के अगर दुख प्रकट करते हैं तो हम लगाते हैं ग्रीव एट। तो grieve for a person, grieve over a thing and grieve at an event. बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं एक बार फिर से समझा दे रहा हूँ। ग्रीव फॉर, अगर हम किसी आदमी, किसी व्यक्ति के लिए दुख प्रकट कर रहे हों तो वहां पे हम लगाते हैं ग्रीव फॉर। ग्रीव ओवर लगाते हैं अगर हमें कोई चीज़ का नुकसान हो गया हो या फिर इस तरीके की अगर वस्तु पे अगर दुख प्रकट कर रहे हो तो हम लगते हैं ग्रीव ओवर। और ग्रीव एट होता है अगर हम किसी कार्यक्रम वगैरह में गए हों और वहाँ पे कोई चीज़ देख के या किसी के साथ अगर खेद या दुख प्रकट कर रहे हो तो लगाते हैं एट। जैसे he grieved for the victims of the storm, तो यहाँ पे विक्टिम ये आपका पर्सन है जो तूफान में के विक्टिम थे, उनके साथ जो दुख प्रकट करना है तो यहाँ पे पर्सन की बात हो रही है, तो यहाँ पे लगाएंगे हम ग्रीव फॉर। और he grieved over the loss of money in business, business में पैसे नुकसान हो गया तो यहाँ पे कोई लॉस हुआ है, आपको किसी चीज में लॉस हुआ है तो वहाँ पे हम लगाएंगे ग्रीव्ड ओवर, दुख है किसी चीज के नुकसान होने का, बिजनेस नुकसान होने का। He grieved at my father's death when I informed him of my personal tragedy, मेरे पिता के डेथ पे, he grieved at my father's death when I informed him of my personal tragedy. तो ये एक तरीके का इवेंट है, मेरे फादर की डेथ है, ऐसे इवेंट पे उसे दुख हुआ है। फ्लाई इनटू, फ्लाई का मतलब होता है उड़ना, लेकिन यहाँ पे फ्लाई जब इनटू लगाते हैं तो उड़ते हैं हम किससे, क्रोध के साथ, हमें गुस्सा आता है, गुस्से में हम उड़ रहे होते हैं तो वहां पे हम लगाते हैं फ्लाई, फ्लाई के साथ इनटू। याद रखिएगा कि फ्लाई इनटू एक फ्रेज है, फ्लाई इनटू का मतलब होता है क्रोध के साथ बबूला होना, आग बबूला होना। On hearing my remarks she flew into a rage, rage मतलब भी क्रोध होता है, फ्लू इनटू ए रेज, गुस्से के मारे लाल हो गई मेरे बात सुन के।
रिकॉन ऑन या अपॉन, रिकॉन के साथ ऑन भी लगता है, रिकॉन के साथ अपॉन भी लगता है। रिकॉन का मतलब होता है डिपेंड करना, सहारे पे होना, किसी चीज का सहारा होना, किसी पे डिपेंड करना। You can safely reckon upon the books for advice, तुम सिंपली डिपेंड कर सकते हो एडवाइस, सलाह के लिए किताबों पे। तो किसी के ऊपर डिपेंड करना के सेंस में जब हम इस्तेमाल करते हैं डिपेंड करना के, तो रिकॉन ऑन भी लगाते हैं, रिकॉन अपॉन भी लगाते हैं। रिमोन्स्ट्रेट विथ, रिमोन्स्ट्रेट मतलब होता है विरोध, रिमोन्स्ट्रेट का मतलब होता है विरोध। जब हम किसी पर्सन के साथ अगर विरोध कर रहे होते हैं तो हम लगाते हैं विथ। ज़्यादातर केसेस में जब हम विरोध किसी व्यक्ति के खिलाफ कर रहे होते हैं तो लगभग सभी वर्ड के साथ हम विथ लगाते हैं। The players remonstrated with the umpire against his L B W decision. जितने भी प्लेयर थे वो विरोध कर रहे थे जो अंपायर ने डिसीजन दिया एलबीडब्ल्यू का। तो remonstrate with a person, person के साथ जब हम रिमोन्स्ट्रेट इस्तेमाल करते हैं तो इसके साथ आता है preposition with. Cause for and cause of. Cause for का मतलब होता है कि reason, there is no cause for anxiety. Cause for का मतलब होता है कारण और कॉज ऑफ का मतलब है रिजल्ट, फल। जैसे the cause of cancer is still unknown, यहाँ पे भी मतलब कारण ही है एक तरीके से, लेकिन यहाँ पे मतलब ये हो गया कि जैसे कैंसर, कैंसर का कॉज क्या है, कैंसर का कारण क्या है, तो अभी हमें पता नहीं है, तो यहाँ पे हम लगाएंगे कॉज ऑफ। और कॉज फॉर किसी चीज का रीजन क्या है, there is no cause for anxiety, यहाँ पे कोई रीजन नहीं है एंजाइटी का। इन दोनों में बहुत स्लाइट डिफरेंस है, आपको ये सेंटेंस याद रखने पड़ेंगे ताकि आपको समझ में आए कि कॉज फॉर और कॉज ऑफ। अगर आप हिंदी में सेंस निकालेंगे तो दोनों का मीनिंग लगभग कारण ही निकल रहा है। There is no cause for anxiety, यहाँ पे मतलब एंजाइटी का कोई कारण नहीं है। The cause of cancer is still unknown. तो जब रोग वगैरह के लिए अगर हम कॉज का इस्तेमाल करते हैं तो ध्यान रखिएगा कि वहां पे हम ऑफ का इस्तेमाल करते हैं। तो सेंटेंस को याद रख लीजिए। कंसर्न्ड फॉर, कंसर्न्ड फॉर का मतलब होता है वरीड। कंसर्न्ड विथ का मतलब होता है कि कोई काम नहीं है, कोई लेना देना नहीं है। कंसर्न्ड के साथ दो PREPOSITION इस्तेमाल होता है, एक होता है फॉर, एक होता है विथ। जब कंसर्न्ड फॉर का मतलब होता है, इसका मतलब होता है हम किसी चीज को लेकर परेशान हो रहे होते हैं, चिंतित। कंसर्न्ड फॉर का हिंदी अगर समझे शुद्ध तो इसका मतलब होता है चिंतित। जैसे I am greatly concerned for the safety of his money, मैं उसके पैसों की सुरक्षा को लेके कुछ ज़्यादा ही चिंतित हूँ। तो कंसर्न्ड फॉर का मतलब होता है कि किसी चीज़ से लेके चिंता, और कंसर्न्ड विथ का मतलब होता है कि कोई लेना देना, लेना देना, किसी चीज़ से कोई लेना देना है या नहीं है। I am not concerned with his business, मेरा उसके बिजनेस से कोई लेना देना नहीं है। तो कंसर्न्ड फॉर और कंसर्न्ड विथ में बड़ा डिफरेंस है। कंसर्न्ड फॉर का मतलब हुआ कि हम चिंतित हो रहे हैं किसी चीज़ को लेके, कंसर्न्ड विथ का मतलब हो गया कि हमें कोई लेना देना है या नहीं।
Deal in and deal with, ये भी क्वेश्चन बहुत आता है। डील इन का मतलब होता है व्यापार करना। My friend deals in cloth, मेरा जो दोस्त है वो कपड़ों का व्यापार करता है। Deal with a matter a person, deal with का मतलब होता है कि किसी आदमी, किसी व्यक्ति के साथ व्यवहार करना। तो डील विथ का मतलब होता है व्यवहार करना। You must learn how to deal with customers, तुम्हें सीखना चाहिए कि किसी कस्टमर के साथ कैसा व्यवहार करें। तो डील इन का मतलब है व्यापार करना, डील विथ का मतलब है व्यवहार करना। इनामावर्ड, अभी मैंने एक वर्ड इसके पहले बताया फैसिनेटेड। इनामावर्ड एंड फैसिनेटेड दोनों सिनोनिम्स है, दोनों का मतलब होता है मोहित होना, मोहित करना। Enamoured with, Rosalind was enamoured with Orlando at first sight. जो रोजीलैंड था वो ऑरलैंडो से पहली ही साइट में, पहली ही देख में मोहित हो गया था। तो विथ हम लगाते हैं कब? इनामावर्ड के साथ, जब हम पर्सन की बात कर रहे होते हैं। जब हम किसी आदमी से, किसी पर्सन से मोहित हो रहे होते हैं तो हम लगाते हैं विथ, इनामावर्ड विथ। और हम किसी जब वस्तु की बात कर रहे होते हैं, थिंग की बात कर रहे होते हैं, तो हम वहां पे लगाते हैं enamoured of. It was their first meeting, he was enamoured of her talents. Of her talents, यहाँ पे उसकी बात नहीं हो रही, उसके टैलेंट की बात हो रही है। यहाँ पे सीधा सीधा ऑरलैंडो की बात हो रही थी। तो समझिए कि जब पर्सन से अगर मोहित हो रहे हो तो हम लगाएंगे विथ, और अगर हम उसके टैलेंट से मोहित हो रहे होंगे तो लगाएंगे ऑफ। मतलब अगर वस्तु से मोहित हो रहे हैं तो हम इनामावर्ड के साथ ऑफ लगाएंगे। तो फैसिनेटेड एंड इनामावर्ड दोनों सिनोनिम्स है एक दूसरे के। आज के लेक्चर में इतने ही। रिवाइज जरूर करते रहिए, बगैर रिवीजन के डे 2 मत स्टार्ट करिए। नेक्स्ट लेक्चर 3 में मिलेंगे जो prePOSITION चार्ट से रिलेटेड आखिरी लेक्चर होगा। इसमें काफ़ी सारा आपका फ्रेजल वर्ब भी खत्म हो गया है। तो जब हम फ्रेजल वर्ब करेंगे तो फ्रेजल वर्ब में आपको देखेंगे कि आधे से ज़्यादा फ्रेजल वर्ब इसी में निपट गया है। सो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय।